अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Khana with Nazrana. आज मैंने बनाई है नागपुर की फेमस chicken biryani, जो कि बहुत जल्दी प्रेशर कुकर में बन जाती है और झटपट तैयार हो जाती है। और इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, इसको कोई भी अपने घर में इजीली बना सकता है। और आइए देखें इसको कैसे बनाते हैं। आपके घर में मेहमान आए हैं, आप टेंशन मत लीजिए, biryani तैयार कीजिए, नागपुर की फेमस biryani जो कि आपकी दस से पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। आओ देखें इसको कैसे बनाते हैं। आज हम बना रहे हैं नागपुर की फेमस chicken biryani, जो कि कुकर में बनती है और झटपट बन जाती है, बहुत इजी तरीके से बन जाती है। इसको इसके लिए हमें क्या चाहिए, मैंने यहाँ पे आधा किलो chicken ले लिया है, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके रख लिया है, ठीक है। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पे एक प्याज को तल लिया है, जो कि गोल्डन ब्राउन कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक चम्मच भरकर जो है अपना अचार ले लिया है, जो कि मिर्च का अचार है। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक ले लिया है। यहाँ पे मैंने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है। यहाँ पे मैंने लगभग सौ ग्राम के आसपास खट्टा दही लिया है। नागपुर की biryani में जो डलता है वो खट्टा दही डलता है, तो आप खट्टा ही दही डालें तभी biryani का टेस्ट और अच्छा आएगा। अगर आपके पास खट्टा दही नहीं है तो आप नॉर्मल दही भी डाल सकते हो, लेकिन कोशिश करना अगर खट्टा दही मिल जाए आपको तो और भी अच्छा है, ठीक है। खट्टा दही हो गया। इसके साथ साथ इसमें जो मसाले जाएंगे, वहां पे मैंने एक लाल मिर्च पाउडर ले लिया, एक चम्मच, जो छोटा चम्मच है, छोटा चम्मच ही मैंने धनिया पाउडर ले लिया है। मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी ले ली है। मैंने एक चम्मच ही यहाँ पे जीरा पाउडर लिया है। आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे चाट मसाला लिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पर गरम मसाला लिया है। गरम मसाला मेरा होममेड है, आप चाहें तो मेरे चैनल पे जाके मेरी रेसिपी देख सकते हैं, आपको मिल जाएगी गरम मसाले की। इसके साथ साथ मैंने चार से पांच हरी मिर्च को इस तरीके से काट लिया है। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया ले लिया, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पुदीना ले लिया है। और यहाँ पे मैंने एक जो है एक गिलास चावल है, जो कि बासमती राइस है, उसको मैंने पहले से ही धो के भिगो लिया था, जो कि आधा घंटा मेरा भीगे हुए चावल को हो चुका है। अच्छा, नागपुर की जो biryani बनती है वो टुकड़ा चावल की बनती है। मेरे पास वो टुकड़ा चावल नहीं था, इसलिए मैंने यहाँ पर बासमती राइस का यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो टुकड़ा चावल का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको बनाते कैसे हैं वो मैं आपको बताती हूँ, स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करना, आपको इजीली समझ आएगा। आओ अब आओ अब इसको बनाने के लिए रखते हैं। अब सबसे पहले मैं क्या करूंगी, अपना जो chicken है वो मैं इस कुकर में डाल दूंगी, ठीक है। chicken डालने के बाद में हम इसके ऊपर डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, अपना दही, ये अपने चॉप किए हुए सारी सब्जियां, ये सारे मसाले, अचार। ये कुकर में बनती है और बहुत अच्छी बनती है। और ये प्याज, इसको थोड़ा सा ऐसे मसल लेंगे और ये प्याज भी इसमें डाल देंगे। ये सारी चीजें इसमें डल गई हैं। ये मैंने एक कटोरी के आसपास लगभग दही ऑयल है जो कि मैंने जिसमें प्याज तली थी, ये भी मैंने इसमें डाल दिया है। ठीक है, अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखो, मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैं एक बार कैमरा भी आपको जूम करके दिखा दूंगी ताकि आप लोगों को समझ आ जाए कि किस तरीके से मैंने इसको बनाया है। ये बहुत टेस्टी बनती है, नागपुर की फेमस biryani है। ये झटपट बन जाती है। अगर आपके घर में कोई मेहमान आ रहा है और आपके पास टाइम नहीं है तो आप इजीली इस biryani को तैयार कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगती है और बहुत जल्दी बन जाती है। ये देखिए, मैंने मसाला लगा दिया है। देखिए किस तरीके से मसाला मेरा तैयार हो गया है, देखो। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, अपना जो चावल हमने भिगो रखे हैं उसका पानी निकाल लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। ये देखिए, अब मैंने चावलों का पानी निकाल दिया। अब हम ये चावल जो है इसके ऊपर डाल देंगे। ये कच्चे चावल है, मैंने किसी तरीके से पकाए नहीं है, इसमें कुछ नहीं किया है। कच्चे चावल ही हम इसमें ऐसे डाल देंगे। ठीक है, अब देखो मैं चावलों को अच्छे से फैला देती हूँ इसके ऊपर। ये कच्चे चावल मैंने इसमें डाले हैं, इसमें किसी तरीके के मैंने कोई और चीज मतलब पकाया नहीं है चावलों को, और कुछ नहीं डालना है। अब हम क्या रहे, अब हमारे चावल पकेंगे कैसे, गलेगा कैसे, उसके लिए हमने क्या किया है, यहाँ पे अपना एक गिलास पानी ले लिया है और उसके अंदर मैंने एक चम्मच यहाँ पे नमक डाल देती हूँ। ठीक है, नमक डाल के इसको घोल लेते हैं पानी को। बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत अच्छी बनती है biryani. अपने घर में ज़रूर ट्राई करना। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। ये देखो, मैंने इसको पानी को नमक से घोल दिया है। अब हम इस पानी को इसके अंदर डाल देंगे। ठीक है, बस हमें इतना ही पानी डालना है जो हमारे चावल इसमें भीग जाए। ये देखो, देखो हमारे चावल इसमें भीग चुके हैं, बस इतना पानी डालना है। अब हम इसको कुकर को सीटी लगा लगा लेंगे, इसमें ढक्कन ढक के दो सीटी लगा लेंगे। तीसरी सीटी पर हम इसको स्लो फ्लेम पर पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे, फिर उसके बाद आपसे मिलते हैं। देखिए, अब मैं कुकर बंद कर देती हूँ। ठीक है, नमक आपको स्टार्टिंग में भी हमने नमक डाला था, अचार में भी नमक होता है, इसी नमक का जरूर ध्यान रखिए, नमक ज्यादा ना डालें। ठीक है, आपके चावलों में नमक हो जाएगा, आप बेफिक्र रहें, biryani आपकी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। अब मैं इसको गैस पे चढ़ा देती हूँ।
हमने क्या किया था, गैस ऑन करके मैंने दो सीटी हाई फ्लेम पर ले ली थी और एक सीटी में मैंने प्रेशर छोड़ दिया था और पाँच मिनट के लिए सिम पे छोड़ दिया था। और इसको गैस बंद करने के तब तक छोड़ दिया जब तक इसका प्रेशर खत्म नहीं हो गया। आओ अब चेक कर लेते हैं हमारी biryani. ये देखो परफेक्ट, देखो बिल्कुल परफेक्ट बनी हुई है। ये देखिए अभी थोड़ा सा हवा भाप हो रही है इसलिए आपको समझ नहीं आ रहा। मैं प्लेट में निकाल के फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये मेरी गर्मा गर्म नागपुर biryani बनकर तैयार है, जो कि बहुत टेस्टी लगती है खाने में और बहुत जल्दी बहुत इजी तरीके से बन जाती है। इसको कोई भी बना सकता है। इसको चटनी और रायते के साथ सर्व कीजिए, ये बुरहानी के साथ सर्व कीजिए आती है। देखिए मैंने यहाँ पे बुरहानी बनाई हुई है, बुरहानी के साथ में खाइए आप और इंजॉय कीजिए। और मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।